हाई फ्रेंट्स वेल्कम बैक तो माई यूटूब चैनल क्रिस कंप्यूटर टिप सांटिक तो आज के इस व्यूडियो में हम बात करने वाले हैं कि जब हम अपना Microsoft Office इंस्टॉल करते हैं तो हमें एक एरर में सब्सक्राइब सब्सक्राइब करते हैं तो हम आपको बताएंगे किसको कैसे रिजॉल्व करेंगे तो इसके लिए सबसे पहले हमें जाना है एमस ऑफिस सेवन में और सेटप पर डबल क्लिक कर देना है और यह इंस्टॉल होना सुरू हो जाएगा उसके बाद हमें एक एरर मैसस सो होगा सब्सक्राइब करते हैं तो मैं इसको डाउनलोड कर लेता हूं इसको डाउनलोड कर लेता हूं इसको डवल क्लिक करके ओपन करता हूं तो यह उपन हो रहा है यह हमारी problem को detect करेगा उसके बाद हमें क्या install नहीं हो रहा है तो हम installing पर click करेंगे उसके बाद हमारे साथ जो problem आ रही थी वा Microsoft Office 2007 को install करने में आ रही थी इसलिए हम इसको select कर देंगे और इसको uninstall कर देंगे अनिस्टाल पर हम जैसे click करेंगे resolving problem एक error message जो हमारा था वह resolve होने लग गया है तो इस process को होने दे या some time लेगा देखे जैसा कि हमारा problem found cannot install और uninstall प्रोग्राम फिक्स्ट हो गया है अब हम इस trouble shooter को close कर देंगे और जाएंगे हमें अपने MS Office 2007 में और setup पर दोबारा से double click करेंगे तो यह हमारा setup जो है वा ओपन हो रहा है चैल यह हमारा installing process जो है वह सुरू हो चुका है कुछी देर में हमारा जो Microsoft Office 2007 सक्सेसफुल इंस्टॉल हो जाएगी तो हम देख रहे हैं आप देख सकते हैं installing process जो है वह सुरू हो चुकी है मैं वीडियो को थोड़ा skip कर दे रहा हूँ देखिया यह half install हो चुका है तो थांक्यू सो मच गयास पर वाचिंग इस वीडियो और आई वीडियो नेक्स टाइम कि ऑल दो हो चुका है